हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि इस्टोवेरी को कैसे हम जादा दिनों तक बचा कर रख सकते हैं क्योंकि यह जैसे हम मार्केट से लाते हैं यह अगले दिन ही खराब होने लगती हैं तो हम इने कैसे बचाएंगे तो मै हम इस तरह से बड़ा बाउल लेंगे यह बरतन कोई भी उसमें एपल विनिगर डालेंगे आप चाहे तो वाइड विनिगर का भी यूज कर सकते हैं एक धकन भरके एपल विनिगर डालेंगे और हमने यह नॉम्मल पानी लिया बिल्कुल सादा पानी लेना है नल से हमें और पानी निकाल देंगे और दो से तीन पानी से अच्छे से धुल लेंगे जिससे कि इसमें विनिगर का बिल्कुल भी टेश्ट नहीं आना चाहिए सारा पानी इसका हमने निकाल दिया बाउल से इस तरह से अब हम एक टिशू पेपर लेंगे या फिर न्यूस पेपर लें आप या फिर कॉटन का कोई भी कपड़ा ले और सारी स्ट्रोवेडी को इसके उपर एक एक करके रख देंगे इस तरह से इस तरह से हमने इसको किचिन टावल पर अच्छे से फैला दिया है सारी स्ट्रोवेडी को और पंगे की नीचे अच्छे से सूखने देंगे अभी अच्छे से सूख गई है अगर लगता नामी है तो हलके हांतों से कपड़े से भी ने पोच लें और इस्टोवेडी को सेफ रखने के लिए हमें एक एरटाइट कंटेनर लेना होगा उसमें इस तरह से किचिन टावल या टिशू पेपर जो भी हो आपके पास उसको बिच्छा देंगे और अच्छे इतनी इस्टोवेडी हैं उनको हम एर टाइट कंटेनर में रख देंगे इस तरह से टिशू पेपर की उपर और कोई इस्टोवेडी खराब है तोने हम हटा देंगे इनके साथ मिक्स नहीं करेंगे क्योंकि यह जो अच्छे इस्टोवेडी हैं उनको भी खराब कर देंगी अब इस तरह के टिशू पेपर लगा कर इस तरह से ड़कन से टाइट करके इसको बंद कर देंगे से हम सेव क करके 10-15 दिन तक आराम से रख सकते हैं जब भी मन करें थोड़ी स्टोवेडी निकालें और से इसी तरह से बंद करके रग दें इस तरह से अगर हम स्टोवेडी को रखते हैं यह टाइट कंटेनर के अंदर तो यह अच्छे से लंबे टाइम तक चल जाती हैं हमारी स्टोव